Hi everyone, Namaste, Welcome back to a new video, Hope you all are doing good So, आज का वीडियो है, वो रेगलर वीडियो से थोड़ा डिफरेंट है आज प्लाइन डेडिकेटेड वीडियो है तो आज मैं आप लोग के साथ में शेर करूँगी कि कैसे मैं अपने प्लाइन्स की केर करती हूँ अगर आप मुझे रेगलर फॉलो करते हैं तो आपको पता ही होगा कि how much I love plants मेरे पास काफी सारे plants है तो जो कुछ भी मैंने अपने experience से सीखा है वो मैं आज सारा information आप लोग के साथ में शेर करूँगी कि मैं किस तरह कमिट्टी यूज़ करती हूँ और कुछ दिनों से मैंने सब्जियां उगाने का भी ट्राइ किया है तो वीडियो में इसके बारे में भी बात करेंगे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं ओके स्टार्ट करेंगे सॉयल मिक्स्चर से मिट्टी में कैसे रेडी करती हूँ तो यह कोको पीट ब्लॉक लिया है मैंने इसे इस तरह से पानी में सोख करके और यूज कर सकते हैं मिट्टी जो मैं यूज करती हूँ उसमें तीन जीजों का मिक्स्चर होता है फर्स्ट सॉयल, सेकेंड कोको पीट और थर्ड कमपोस्ट तीनों का जो रेशियो है वो मिट्टी में 50% लेती हूँ 25% कोको पीट और 25% कमपोस्ट तो जो भी मैं ग्रो करती हूँ जो कुछ भी मेरे पास प्लांट्स हैं चाहे वो सबजिया हो चाहे वो रेगलर प्लांट्स हो इंडोर प्लांट्स हो सबी के लिए मैं same soil यूज करती हूँ एक और टीप यहाँ पर आपका जो pot में hole है वहाँ पर इस तरह का stone place करते हैं कर सकते हैं ताकि आपका जो drainage hole है वो block ना हो और water drainage proper way में हो तो आज हम propagate कर रहे हैं कुछ plants एक plant से हम multiple plants बनाएंगे तो यह एक सदा बहर का plant है flower plant इसमें white flowers आते हैं तो इस तरह से दो थें तो दोनों को हमने इस तरह से divide करके दो अलग-अलग pot में लगा दिया है और यह एक से दो महने के बाद का growth है second है यह wandering jiv this is the easiest plant to grow बहुत आसान है इसे grow करना बस आपको पुराने plant से कुछ cutting लेनी है और नए pot में लगा दें बहुत ही जल्द आपका एक नया plant ready हो जाएगा wandering jiv का plant अगर आप full sunlight में रखेंगे तो इसके जो leaves होते हैं वो size में छोटे और red color में आएंगे और अगर आप medium light में रखेंगे तो leaf का size बड़ा होगा और green color में होगा तो यह आपने देखा एक से दो मेहने के बाद का growth next plant हमने लिए है snake plant तो जो plant होता है उसमें काफी सारे side पे baby plants आते रहते हैं तो इस तरह से निकाल कर आप एक complete नया plant ready कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर in ceramic jar में मैं यह plant लगा रही हूँ जिसे मैं रखने वाली हूँ अपने kitchen में ओके next हमने लिया है money plant यह plant तो आप सभी को पता ही होगा इसे हमने काफी time से इसकी cutting water में रखा था जिससे आप देख सकते हैं इसके roots कितने निकलाए हैं तो इसे मिट्टी में लगाने से पहले इसे अच्छा से clean कर लेंगे और मिट्टी में लगा लेंगे तो इस तरह से money plant को आप propagate कर सकते हैं या फिर कोई भी plant creeper kind of जिनके aerial roots होते हैं वो सारे plant आप इस तरह से propagate कर सकते हैं ओके सो आगे video continue करने से पहले मेरे पास कुछ plants आए हैं हम उनकी unboxing करेंगे तो ये plants मुझे आए हैं उगाओ से उगाओ is one stop shop for all your gardening needs उगाओ online shop है जहां से आप gardening related product purchase कर सकते हैं आपको उगाओ पे हर तरह के plant मिल जाते हैं तो उनके plant को इस तरह से pack होकर आते हैं जिसमें box में सारे instruction दिये रहते हैं कि आपको केस तरह से plant को safely निकालना है तो one by one हम plant को open करेंगे और देखेंगे कौन-कौन से plant हैं तो first जो plant है वो है this pink syngonium तो हमने complete इसको unpack कर लिया है और आप देख सकते हैं plant कितने अच्छे condition में आया है so one by one हम बाकी के plants भी देख लेते हैं तो next is wandering zeev और third जो है ये है philodendron fourth one is aralia और ये हमारा last plant this is fitonia ये मेरा favorite है मुझे इसका जो leaf का color and जो उसका texture है वो बहुत ही पसंद आया तो इनके जो pot है वो भी बहुत unique है these are the self-watering pot इन planters को इस तरह से design किया गया है कि ये आपको आपके plants को perfect amount of hydration provide करते है with its self-watering mechanism and साथ ही हर plant के साथ में इस तरह का एक card receive होता है care guide जिसमें plant related जो भी जानकारी है कि आपके plant के care कैसे करनी है वो सारी सीजे mention होती है with name and photo I really like this concept okay so अगर आप सोच रहे हैं कि what about the big plants वो कैसे आते हैं तो वो इस तरह से pack होकर आते हैं उपर box में ही mention होता है कि अंदर plant है तो इसे safely carry करना है तो ये मुझे receive हुआ है monster and this is my first monster I am really excited about this तो इसे open करते हैं okay so ये इस तरह से pack होकर आया है कहें पे भी मुझे कुछ भी damage नहीं दिख रहा है उपर soil में भी tape किया हुआ है ताकि soil split ना हो और उपर ये moss provide करते हैं ताकि plant delivery के time पे अगर packaging में रहे तो इसका जो soil है वो dry ना हो so plant complete healthy condition में है कहें पे भी कोई damage नहीं है और new leaf भी आ रखे है so this is all about ugau तो अगर आप online plant और gardening related product लेने की सोच रहे हैं तो you should definitely consider ugau और अगर आप ugau से shopping कर रहे हैं तो आप मेरा code यूज़ कर सकते हैं चान्नी CHAN DNI to get 15% off okay now back to the video तो आज हम ग्रो कर रहे हैं कुछ सबजिया तो soil mixture हमने same use किया है जैसा मैंने आपको starting में दिखाया था और first thing जो मैं यहाँ पर लगा रही हूँ वो है धनिया कोरियेंडर तो धनिया के कुछ बीज थे मेरे पास तो इस तरह से मिट्टी में डाल कर और उपर से soil का एक layer डाल देंगे और पानी डाल देंगे जब तक कि seeds germinate नहीं हो जाते हैं तब तक आपको इसे गीला रखना है moist रखना है और shed में रखना है direct sunlight में नहीं रखना है ओके सो ये हमारा धनिया ready है after 30 to 40 day and next हम यहाँ पर लगा रहे हैं पालक जिसके भी seeds मेरे पास थी आपको किसी भी local nursery में ये seeds मिल जाएंगे पालक होगाने का भी सेम तरीका है बस इस तरह से seeds को sprinkle कर दें और उपर से soil cover कर दें और इसे जब तक कि ये germinate ना हो जाएं तब तक आप इसे चाया में रखें और moist रखें, गीला रखें पालक थोड़ा जल्दी आ जाता है धनिया को थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है और बोथ हाँ seasonal तो अगर आप beginner हैं तो seasonal vegetable ही grow करें विंटर में हैं ये दोनों लगाएं अगर आप दूसरे season में लगाते हैं तो chances हैं कि ये उतने अच्छे से नहें आएंगे और ये हमारा पालक रेडी है तो इसे हमने अगर आप इस तरह से कट करके यूज करते हैं तो इसकी वापस से ग्रोथ होती है इस तरह से इसमें इसे आप 3-4 बर हाविस्ट कर सकते हैं ओके निक्स्ट मैं ग्रूव कर रही हूँ टोमेटो तो मैंने कीजन का ही टमाटर यूज किया है इस तरह से मिट्टी में डाल कर और मिट्टी से कवर करके और पानी डाल दिया और आफटर अल्मोस्ट थर्टी डेज इसमें आ जाते हैं प्लांट्स तो बहुत सारे प्लांट्स एक साथ आ जाते हैं तो आपको क्या करना है कि प्लांट को निकालना है एक-एक प्लांट को अलग करना है और बड़े पॉट में ट्रांसवर करना है तो उसके बाद इसकी रियल ग्रोथ शुरू होगी टोमेटोस को काफी टाइम लगते हैं टोमेटोस के जो फूरूट है उसे पकने में ग्रो होने में लगभग 2-3 मन्स लग जाते हैं और यह आप देख सकते हो हमारे इसमें फ्लावर और फ्रूट दोनों आ रखे हैं मैंने भी यह सारी सब्जियां फरस्ट टाइम ही ग्रो किया है बट मुझे यह एक्सपिरेंस हुआ कि इतना भी मुस्किल नहीं है इसमें कोई rocket science नहीं है आप भी कर सकते हैं और निक्स्ट हमने यह लिया है मिंट जो कीचन के लिए मिंट लेकर आते हैं हम बजार से उसी मिंट को मैंने 2 दिन पानी में रख दिया था और इस तरह से इसमें roots निकलाए हैं, roots आने के बाद हम इसे मिट्टी में डाल रहे हैं बस इस तरह से मिट्टी में डाल कर और पानी डालते रहेंगे और धूप में रखेंगे और लगभग 30-40 दिन के बाद हमारा मिट्ट इस तरह से ready है तो जैसा कि मैं बता रहे ही सबजी उगाना बहुत मुस्किल नहीं है बस आपको basic gardening knowledge होना चाहिए और दूसरी चीज कि जहां पे भी आप सबजी उगा रहे हैं या फिर flower उगा रहे हैं तो वहां पे minimum 4-5 hours sunlight आनी चाहिए तब ही आपकी सबजी उपाएगी ओके सो नाव moving on तो अब हम बात करेंगे कुछ regular plants की जो हम सभी के पास होते हैं indoor and outdoor plant उसकी care कैसे करनी है तो मैं क्या करती हूँ generally मेरे जो plants होते हैं बहुत सारे उनको मैं month में या फिर two months में इस तरह से bathroom में लाकर सारे plants को wash करती हूँ इससे क्या होता है जो भी उसमें bugs वगरा होते हैं वो निकल जाते हैं धूल गंदगी जो होती है वो साफ हो जाती है तो इस तरह से plant काफी healthy हो जाता है और अच्छे से उसकी care भी हो जाती है और clean भी हो जाता है ओके सो कुछ plants में bugs हैं तो उसको treat करने के लिए मैं यूज करती हूँ हुए है उसमें spray कर देना है तो बेटर है कि जब start हो plant का infection उसी टाइम पे आप spray करें तभी neem oil काम करेगा और जब तक कि bugs पूरे तरह से हट ना जाए तब तक आप यह process repeat कर सकते हैं तो जो भी मेरे plant infected थे उनको मैंने पहले clean किया बातरूम में लेजा करके और उसके बाद मैंने ये spray किया ओके मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ एक और fertilizer जो मैं use करती हूँ compost के अलावा तो यह है seaweed solution जो मैंने amazon से purchase किया है तो इसको 10 लिटर पानी में I think 10 ml मिक्स करना होता है और इस तरह से जैसे आप regular अपने plant की watering करते हैं उस time पे आपको इसे डालना है कोई भी fertilizer plant में आड़ करने से पहले आप मिट्टी को थोड़ा loose कर लें और उसके बाद fertilizer डाले मैं बहुत ज़्यादा fertilizer यूज नहीं करती हूँ कभी कबार दो मेहने में एक बार या फिर तीन मेहने में एक बार डाल दिया और सिर्फ ये दो fertilizer ही मैंने यूज किया है compost and seaweed solution और ये दोनों ही organic fertilizer हैं इविन जो भी insecticide or fertilizer हम यूज कर रहे हैं सभी organic है ऐसे plant specific कुछ भी उस नहीं करती हूँ सारे जो plant हैं उनमें same fertilizer ही डाल देती हूँ तो अब हम बात करेंगे जो मेरे water वाले plant हैं उनकी care कैसे करनी है तो ये कुछ plant है जो मैं पानी में रखती हूँ तो इसे month में at least एक बार अच्छे से clean करना होता है और इसका पानी change करना होता है plant को निकाल कर अच्छे से wash कर लें जो container है उसे भी अच्छे से wash करना है और उसके बाद उसमें fresh water डाल कर वापस से plant डालना है ऐसा आपको महिने में at least एक बार तो करना ही चाहिए अगर आपका plant को आपको healthy रखना है तो और ये है lucky bamboo जो last three years से I think मेरे पास है कई बार हम इसे छोड़कर six month तक के लिए हम इसे छोड़कर गए हैं हमारे hometown उस time भी ये survive कर गया बहुत सारे इसके जो leaves थें वो yellow पड़ गए तो वो मैंने हटा दिया है इसलिए ये काफी कम हो गया है बट still ये survive कर गया तो इसे भी मैं इस तरह से clean कर लेती हूँ जो भी मैंने इसमें pebbles use किये हैं उसे अच्छे से liquid soap डाल कर clean करती हूँ जो container है उसे भी अच्छे से clean करती हूँ और उसमें वापस fresh water डाल कर और plant को अच्छे से clean करके वापस रखती हूँ तो इस तरह से आप अपने water वाले plant का care कर सकते हैं और जो मैं इसमें पानी use करती हूँ वो मैं आरो water ही use करती हूँ क्योंकि जो tap water है उसे container में वो white white दाग पढ़ जाते हैं बहुत सारे लोग पूछते हैं कि यह plant अंदर survive करेगा क्या तो प्लांट इंडोर आउट्डोर ही होते हैं इंडोर कोई plant नहीं होता मिन सभी plant को sunlight चाहिए ही बट कुछ plant जो हैं वो medium light में भी survive कर लेते हैं अगर आप बिल्कुल dark place में किसी plant को रख देंगे जहां बिल्कुल भी light नहीं आता हो तो वहां आपका plant survive नहीं कर पाएगा तो अगर direct light नहीं बट light भी आ रही हो तो भी आपका plant रह जाता है तो यह था मेरा plant related ग्यान I hope आपको पसंद आया हो, helpful रहा हो, informative रहा हो comment करके जरूर बटाइएगा तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे जल्दी एक नए वीडियो के साथ Thank you so much for watching